हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे एक नए वीडियो में। आज का वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। आज मेरे साथ एक TC CC साहब हैं और ये points man से TC CC तक का सफ़र तय किए हैं। तो आज जानते हैं कैसे कैसे ये संघर्ष किए और कैसे कैसे पहुँचे। तो चलिए भैया, आज आपका स्वागत है हमारे वीडियो में और वीडियो देखने वाले को एक छोटा सा अपना परिचय दे दीजिए।
नमस्ते, मेरा नाम उमेश चौधरी, मैं points man ग्रुप से सीसीटीसी में एग्ज़ाम पास करके आया हूँ। अभी मेरा पोस्टिंग है सीसीटीसी सूरत, TC स्लीपर में हूँ।
और अभी आपका points man में कब ज्वाइनिंग था?
तेईस सात दो हज़ार चौदह।
दो हज़ार चौदह में। तो अभी ये जो आप आपका अभी जो हुआ है ये TC CC में, TC में, तो ये कौन से एग्जाम दे के हुए थे आप?
ये था रैंकर कोटा दो, हाँ दो हज़ार इक्कीस।
रैंक, हाँ, रैंक कोटा। एलडीसी, एलडीसी उसको बोलते हैं ना?
रैंकर रैंकर एल डी सी, हाँ लिमिटेड डिपार्टमेंट में, हाँ एल डी सी में रैंकर कोटा होता है, जो पुराने होते हैं उनको दिया जाता है
रैंकर रहता है, एलडीसी अलग रहता है क्या? अच्छा, वही एलडीसी। हम्म, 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 रैंकर कोटा। तो कितने, अच्छा कितने साल के बाद जैसे कि आप पॉइंट्स में ड्यूटी कर लिए, तो कितने साल के बाद रैंकर कोटा जो एलडीसी होता है वो आता है?
रैंकर। वो तो तय नहीं है, जगह के हिसाब से निकलता है।
मतलब ये कितने दिन के, मतलब कितने समय जॉब करने के भर सक, हाँ
मैं अभी तो सात साल के बाद, सात साल के बाद दिया हूँ रैंकर कोटा TC CC में।
मतलब जगह रही तो कितने दिन के बाद, मतलब आदमी ज्वाइनिंग के कितने दिन के बाद भर सकता है उसमें एलडीसी में?
ज्वाइनिंग के तीन साल बाद होता है, कई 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 अभी तो दो साल बाद भी किया हुआ है।
हम्म, तो आपका सात साल लग गए इसमें ना?
सात साल लग गया।
ब- बहुत लोगों को पीछे जल्दी भी हुआ था ना?
हाँ बाकी तो कहे फिर हम डिवीजन चेंज करके आए थे, इसलिए हमारा सैनिटरी लॉस था।
हम्म, हाँ, इसलिए आपको थोड़ा हाँ
2017 के CC सीसीटीसी तो नहीं, पर बुकिंग के इसमें हमारा काम हुआ था।
दोस्तों बता दूं कि ये इनका ज्वाइनिंग दूसरे जगह था, तो ये मैचुअल करके आए थे, इसलिए इनका सीनियरिटी लॉस हो गया था, इसलिए थोड़ा ये पीछे रह गए। नहीं तो इनके साथ के लोग दो साल तीन, दो साल तीन साल पहले वो लोग चले गए, तीन साल पहले ही वो लोग चले गए।
बराबर। 2017 में।
वो करीब पॉइंट्स वन में चार पाँच साल ड्यूटी किए होंगे ना? वो पाँच साल तीन साल ड्यूटी करने के बाद ही उनका कमर्शियल क्लर्क और गार्ड्स में लोग चले गए।
हाँ तीन साल, तीन साल।
तो तो मतलब कि इसमें कुछ पढ़ाई वढ़ाई भी करनी पड़ती होगी ना?
बराबर, एग्ज़ाम देना होता है डिपार्टमेंटल, वो आपको नॉलेज होना चाहिए कि general question, हाँ, और डिपार्टमेंटल नॉलेज।
हाँ, हम्म, general question knowledge होना चाहिए। तो आपको अभी TC में कितने दिन की ट्रेनिंग हुई?
अभी तो TC में तो हमको सत्तर दिन का उदयपुर में पिकअप था, जो ट्रेनिंग दिए हैं।
हम्म, हम्म,
उसके बाद में इधर सात सात छः दिन TC में और कमर्शियल में छः दिन करके दो दो दिन दो दिन बुकिंग, दो दिन गुड्स और दो दिन कमर लगेज में
मतलब ट्रेनिंग सबको सब मिल जाता है, लेकिन अभी आपको कौन सा पोस्ट मिला है?
सब मिल जाता है। अभी CC TC स्लीपर में हूँ सूरत
हम्म।
TC में।
तो दोस्तों बता दें कि देखिए बहुत लोग बोलते हैं कि कोचिंग नहीं है, क्लास नहीं है। अभी देखिए ये सर अभी महाराष्ट्र से हैं। महाराष्ट्र में जैसे आप लोग पता होगा कि उतना जनरल कंपटीशन तैयारी नहीं रहता है, लेकिन तब पर भी ये देखिए रेलवे में वो भी पॉइंट्समैन जो पोस्ट होता है आप लोग जानते होंगे बहुत ही अच्छा होता पोस्ट होता है। अभी ये भी मान लीजिए कि इनको सात साल लगा भले ही, लेकिन अगर इनका मैच म्यूचुअल नहीं हुआ होता, एक जगह रहते तो इनका हाँ तो अन्य कुछ नहीं हुआ रहता।
ऑन रिक्वेस्ट
तो चार साल में अभी जैसे कि इनके पिछले वाले लोग जो थे वो कोई मास्टर गार्ड और कलर TC बन गए, पहले ही बन गए, तो ये भी उसी समय बन सकते थे, सात साल नहीं लगता।
TC.
तो ये पॉइंट्समैन और देखिए पॉइंट्समैन का जॉब निकालना, और देखिए महाराष्ट्र में लोग बहुत बोलते हैं कि इधर पढ़ाई नहीं होता है, दूसरे स्टेट में बिहार यूपी में ज़्यादा होता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपके अंदर इच्छा होनी चाहिए। इधर से भी महाराष्ट्र और गुजरात इधर के भी लोग कंपटीशन निकालते हैं और अब देखिए आपके सामने है। तो आप ये पॉइंट्समैन में कहाँ ये जो कहाँ से तैयारी किए थे आप?
मैं तो तैयारी डिस्ट्रिक्ट पुलिस की करता था, महाराष्ट्र डिस्ट्रिक्ट पुलिस।
हाँ हाँ हाँ।
2013 में दो मार्क से मैं डिस्ट्रिक्ट पुलिस के लिए रह गया था।
हम्म।
फिर एग्ज़ाम की और प्रिपरेशन किया, उस हिसाब से मैंने 2012 का जो एडवर्टाइजमेंट था रेलवे का वो फॉर्म भर के रखा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तेरह में उसका कॉल आया और चौदह में एग्ज़ाम दी और उस डिस्ट्रिक्ट पुलिस के हिसाब से हमने जो प्रिपरेशन करके रखा था उससे पास हो गए रेलवे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और चौदह में आप 2015 में हमको ज्वाइनिंग मिल गया तेईस सात दो हज़ार चौदह।
हम्म। ज्वाइनिंग देखिए मतलब पुलिस की तैयारी करते, हाँ तैयारी इनकी, हाँ तैयारी इनकी अच्छी थी।
पुलिस, डिस्ट्रिक्ट पुलिस, महाराष्ट्र पुलिस।
पॉइंट्समैन में जिसका अच्छा रैंक रहता है उस मेरिट में उसी का होता है, और नहीं तो दूसरा और जैसे ट्रैकमैन वगैरह सब मिलते हैं, जिसका बढ़िया नंबर आता है उसी का पहले पॉइंट्समैन मिलता है। और देखिए पॉइंट्समैन में होने का मतलब कि आपको चार पाँच वर्ष, बहुत लोग विश्वास नहीं करते हैं, मैं बोलता हूँ पॉइंट्समैन में होने का मतलब कि चार पाँच वर्षों में लोग गार्ड, कमर्शियल कलर सब बन ही जाते हैं। तो आपके सामने गवाह है, इनके साथ वाले पूरे लोग बन गए, चार दो तीन लोग तो गार्ड बन गए।
बराबर बराबर बराबर। हमारा तो हमारा तो वही हुआ है जो ऑन रिक्वेस्ट हम अहमदाबाद डिवीजन से मुंबई डिवीजन आए थे, उस हिसाब से हमारा सीनियरिटी कम हो गया था।
हम्म। हम्म।
तो जो सीनियर लोग थे उनको आगे चांस दिया। 2017 में हमारा काम हुआ था।
हम्म।
हमें एक स्टेशन से सिंदखेड़ा स्टेशन से पांच लोग हुए थे, उसमें हमारा ऑन रिक्वेस्ट होने के कारण हमको चांस नहीं दिया गया।
हम्म।
उसके बाद में गुड्स गार्ड और मास्टर का भी एग्ज़ाम आया, मास्टर का भी एग्ज़ाम हमने पास किया और साइको में फेल हो गए।
आपका तो मास्टर का भी हुआ था ना इसके पहले? हम्म।
साइको में फेल होने के बाद अभी CC TC का जो कंबाइंड एग्ज़ाम होता है तो रैंकर कोटा निकला था, उसमें एग्ज़ाम दिए, पास हुए और हमारा काम 2022 में हो गया।
हम्म। अच्छा, आप तो मास्टर का जब भी देखे हैं नज़दीक से और अभी TC भी बन गए, तो दोनों में अच्छा कौन रहता है?
बराबर। देखिए, अभी तो बात तो अपनी सोचने की अलग है, जो भी मिल जाए तो है।
हाँ हाँ हाँ, वो तो है।
मास्टर तो बेचालीस सौ ग्रेड पे है और TC में दो हज़ार ग्रेड पे है।
हाँ हाँ। हम्म।
मास्टर मिल जाता था तो बढ़िया था।
थोड़ा उसमें पैसे कम अभी हैं।
हाँ पैसे कम है और ग्रेड पे के हिसाब से उसका बन जाता है बढ़िया से।
हम्म। हाँ हाँ।
ऑफिशियल जॉब है, आठ घंटा ड्यूटी, एक ही जगह रहो। T C C C T C C C में ये है तो थोड़ा अपना एक दिन रेस्ट करना पड़ता है।
TC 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 में? हम्म।
जैसा सूरत से निकले हम अहमदाबाद गए, अहमदाबाद में एक रेस्ट, एक दिन रुको, छः घंटा आठ घंटा रेस्ट करो, उसके बाद में जो भी गाड़ी मिलती है वो हिसाब से हमको ड्यूटी करना पड़ता है।
हम्म। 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 तो अच्छा, ये TC में बताइए, कुछ परेशानी भी होती है इस जॉब में?
परेशानी तो बहुत है, पब्लिक है, उसके बाद में जो अभी सब ऑनलाइन के हिसाब से टैब मिल गए।
हम्म।
पहले जो चार्ट चलता था, चार्ट के हिसाब से अभी तो ऑनलाइन उन्होंने टैब दिए H H T hand held terminal, वो हिसाब से अभी काम करना पड़ता है।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म।
फिर उसमें ई एफ टी बनाओ, ई एफ टी बनने के बाद में उस पर लॉबी में चढ़ाओ या एच एच टी में चढ़ाओ, सब सीखना पड़ता है। अभी तो सीख गए हैं तो कोई बात नहीं है, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। चलिए, तो अभी तो आपका हो गया points man से, तो बहुत अच्छा ही, कैसा लग रहा है अभी तो? अच्छा ही लग रहा होगा।
अभी तो बढ़िया है, चार घंटा छः घंटा जो भी ड्यूटी हो, गाड़ी आने तक Station to station
हम्म। points man में कितना ड्यूटी था आपका?
बारह घंटा
बारह घंटा। अभी तो उधर जाने के बाद बहुत रिलैक्स हो गए होंगे,
रिलैक्स हो गए। छः घंटा सात घंटा के ऊपर होता नहीं है ड्यूटी।
इसलिए कि बारह घंटे की ड्यूटी सुन के ही लोग डर जाते हैं।
बराबर।
बहुत लोग तो विश्वास नहीं होता है कि रेलवे में बारह घंटे की ड्यूटी होती है।
वो तो लोगों को इच्छा पे होता है, जब अंदर आएंगे तो पता चलेगा।
हाँ, और दोस्तों मैं बता दूं कि ओटी या ओवर टाइम जो होता है, लोग बोला कुछ नहीं मिलता है, कुछ नहीं मिलता है ना, आप कुछ नहीं मिलता है।
कुछ नहीं, कुछ नहीं, ओवर टाइम कुछ नहीं।
बारह points man में आपको बारह घंटे की ड्यूटी करनी ही पड़ती है। हाँ, यही है कि points man का जॉब बढ़िया है, अदर डिपार्टमेंट में जाने का बहुत चांस रहता है।
हाँ, अदर स्टेशन सेवन किलोमीटर्स के आगे अगर जाते हैं तो टीए बनता है।
हम्म,
अभी वो भी प्रशासन ने दस दिन के ऊपर ज़्यादा नहीं किया है।
हम्म,
जो भी आपके साथी हो दस दस दिन के अंदर जाएंगे, उसके बाद में ही बनेगा। पहले तो भी तीस दिन, पच्चीस दिन, बीस दिन जो भी मिलता था मिल जाता था। अभी तो सब दस दिन के हिसाब से किया हुआ है।
दस दस दिन के ऊपर कोई भी कर्मचारी जा नहीं सकता है। जो दूसरा अपना साथी हो points man तो वो जाएगा।
हम्म।
दस दिन अपने होने के बाद में वो दूसरा बस जाएगा और उसका टी ए सैंक्शन करेगा।
चलिए चलिए तो बहुत लगा अच्छा लगा मिलके। तो आप लोगों को कुछ अगर जानना होगा, अगर मैं कुछ नहीं पूछ पाया हूँ या सर कुछ नहीं बता पाए होंगे तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, ये भी जवाब दे देंगे और मेरे से हो सकता तो मैं भी दे सकता हूँ। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक था। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए।
जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
धन्यवाद।